देश में coronavirus के कोहराम और मंकी वायरस की आफत के बीच एक और सन्न कर देने वाली खबर आई है। देश के एक हिस्से में एक खतरनाक वायरस का प्रकोप फैल चुका है। इसका संक्रमण इतनी तेज है कि उससे लोगों में हड़कंप मच गया है। इस बेहद घातक और खतरनाक वायरस का नाम है लंपी वायरस। ये वो वायरस है जिसने पशुपालकों को एक बड़े संकट में डाल दिया है। ये ऐसा वायरस है जिसने पशुओं पर हमला किया है। इसकी चपेट में अब तक हजारों पशु आ चुके हैं और ये सब हो रहा है देश के पश्चिमी राज्य गुजरात में। यहाँ लंपी वायरस इतने खतरनाक ढंग से फैला है जिसकी चपेट में आए अब तक एक हजार से भी ज्यादा मवेशियों की मौत कुछ दिनों के भीतर हो चुकी है, जबकि हजारों ऐसे पशु हैं जो इस बीमारी से जूझ रहे हैं। इस घातक बीमारी से निपटने की कोशिशें शुरू की जा चुकी हैं। गुजरात सरकार इस वायरस से निपटने के लिए बड़े स्तर पर अभियान चला रही है। पशुओं को इसके प्रकोप से बचाने के लिए तेजी के साथ वैक्सीनेशन शुरू कर दिया गया है। गुजरात के कृषि व पशुपालन मंत्री राघवजी पटेल ने इस बारे में बताया कि पशुपालकों को सतर्कता बरतनी होगी। उन्होंने बताया कि सौराष्ट्र, कच्छ, जामनगर, राजकोट, पोरबंदर, मोरबी, द्वारका, अमरेली, भावनगर, सुरेंद्रनगर, जूनागढ़, गिर सोमनाथ, बोटाद, बनासकांठा एवं साबरकांठा के साथ दक्षिण गुजरात के सूरत में अन्य जिलों में दुधारू पशु जैसे गाय व भैंस में लंपी वायरस का असर देखा गया है। इससे दर्जन भर से ज्यादा जिलों में हजारों पशु इसके शिकार अब तक हो चुके हैं, जबकि एक हजार से ज्यादा मवेशियों की मौत हो चुकी है। ये एक ऐसा वायरस है जिससे पशुओं की त्वचा संक्रमित हो जाती है और उस पर मोटे मोटे फफोले पड़ जाते हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक ऐसा मच्छर, मक्खी और दूसरे कीटों के साथ साथ दूषित भोजन और पानी से फैलता है। इसे लेकर लगातार सामने आ रही जानकारियों और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुजरात में इस समय लगभग अड़तीस हजार ऐसे पशु हैं जो इस वायरस की चपेट में हैं, जिनका इलाज किया जा रहा है। जबकि गुजरात के कुछ जिले तो ऐसे हैं जहां इस वायरस को कंट्रोल कर पाने में प्रशासन के भी हाथ पांव फूलते नजर आ रहे हैं। इस संबंध में एक अधिकारी ने बताया कि पोरबंदर, जामनगर, सौराष्ट्र, कच्छ समेत राजकोट और मोरबी ऐसे जिले हैं जहां पर प्रदेश सरकार के प्रयासों से अब तक लगभग नौ सौ गांवों में अड़तीस हजार पशुओं का उपचार किया जा चुका है। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने इस संबंध में पशुपालन, मेडिकल व अन्य विभागों के साथ बैठक की है और उन्हें जरूरी दिशा निर्देश भी दिए हैं। राज्य सरकार की ओर से पशुपालकों की सहायता के लिए एक हेल्पलाइन नंबर एक नौ छह दो भी जारी किया गया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।